हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी में saral vakya से mishra vakya कैसे बनाते हैं ये सीखने वाले हैं। पहला उदाहरण है, स्वस्थ रहने के लिए हमें पौष्टिक आहार लेना चाहिए। यह saral vakya है। इस वाक्य का mishra vakya हो जाएगा, यदि स्वस्थ रहना है तो हमें पौष्टिक आहार लेना चाहिए। इस mishra vakya में हमें पौष्टिक आहार लेना चाहिए ये कंप्लीट सेंटेंस है। यदि स्वस्थ रहना है तो यह डिपेंडेंट सेंटेंस है, आश्रित वाक्य है। इसका अपना कंप्लीट मीनिंग नहीं है। saral vakya में एक क्रिया होती है, मतलब एक वर्ब होता है। इस वाक्य में लेना चाहिए यह क्रिया है और हमें पता है कि mishra vakya में दो क्रियाएं आती है, क्योंकि mishra vakya में एक मेन सेंटेंस होता है और एक डिपेंडेंट सेंटेंस होता है, या हम कह सकते हैं कि एक मुख्य वाक्य होता है और एक आश्रित वाक्य होता है। तो saral vakya से mishra vakya में कन्वर्ट करने के लिए या परिवर्तित करने के लिए दो वर्ब्स लिखेंगे। इस वाक्य में रहना है यह एक वर्ब आया है और लेना चाहिए ये दूसरा वर्ब आया है। दो सेंटेंसेस लिखने हैं, उनमें से एक सेंटेंस कंप्लीट मीनिंग वाला सेंटेंस होगा और दूसरा डिपेंडेंट सेंटेंस होगा या आश्रित वाक्य होगा। इसके और दो उदाहरण हम देखते हैं। शिक्षक कक्षा में आते ही बच्चे खड़े हो गए। यहाँ खड़े हो गए यह वर्ब है, यह क्रिया है। अब हम इस सेंटेंस को mishra vakya में कन्वर्ट करते हैं। जैसे ही शिक्षक कक्षा में आए बच्चे खड़े हो गए। इस वाक्य में आए यह एक क्रिया है और खड़े हो गए यह भी क्रिया है। इस वाक्य में बच्चे खड़े हो गए यह कंप्लीट मीनिंग वाला सेंटेंस है और जैसे ही शिक्षक कक्षा में आए यह डिपेंडेंट या आश्रित वाक्य है। और एक उदाहरण देखते हैं। पिंजड़े में बंद तोता फल खा रहा था। इस वाक्य में खा रहा था यह क्रिया है। अब हम इस वाक्य को mishra vakya में बदलते हैं। जो तोता पिंजड़े में बंद था वो फल खा रहा था। बंद था और खा रहा था ये दो क्रियाएं हैं। मिश्र या मिश्रित वाक्य बनाने के लिए योजक शब्द का उपयोग होता है। जैसे यहाँ यदि, तो, जैसे, जो, वो, ये सभी योजक शब्द हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम hindi vyakaran का कोई और टॉपिक समझेंगे। Thank you.